Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये मेथी की पूरी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। ये देखिए एकदम कचौरी की तरह दिख रही हैं। ये मेथी की पूरी बनाना बहुत ही आसान है, बहुत और क्विक तरीके से इसको बनाया जा सकता है। तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखना, I hope आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो फिर चलिए बनाना शुरू करते हैं मेथी की पूरी। अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो मेथी की पूरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सामग्री ली है, तो क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। यहाँ पे मैंने दो बड़े बाउल गेहूं का आटा लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे बेसन लिया है तीन चम्मच। नेक्स्ट यहाँ पे अदरक और लहसुन को मैंने कद्दूकस कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे लिया है मैंने रिफाइंड ऑयल पूरियों को तलने के लिए और आटे में डालने के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे नमक है, तो नमक स्वाद के अनुसार लेना है। तीन से चार चिली हैं तो उसको बारीक काट लिया है मैंने। नेक्स्ट यहाँ पे मेथी की भाजी है जिसको बारीक बारीक मैंने चॉप कर लिया है। तो चलिए फिर इसका डो तैयार कर लेते हैं हम। तो डो बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बड़ा बाउल लिया है, उसमें मैं इस आटे को डालूँगी, गेहूं के आटे को। नेक्स्ट इसमें मैं डालूँगी बेसन, तीन चम्मच जो बेसन लिया था उसको ऐड करूँगी। नेक्स्ट मैं यहाँ पे जो मेथी काट के रखी हुई थी उसको ऐड करूँगी। नेक्स्ट इसमें अदरक लहसुन का जो हमने पेस्ट तैयार किया था वो डालूँगी। नमक ऐड करूँगी, नमक आप अपने स्वाद के अनुसार लीजिएगा। ग्रीन चिली भी मैंने ऐड कर दी है। और थोड़ा सा हम इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे ताकि पूरियाँ अच्छी खस्ता बने। तो चलिए हम इसको मिक्स कर देते हैं और एक डो तैयार कर लेते हैं। जैसे हम नॉर्मल पूरी का आटा लगाते हैं वैसे ही डो तैयार करना है, बट पानी डालते टाइम हमें ध्यान रखना है कि डो गीला ना हो जाए, क्योंकि हमने इसमें मेथी की भाजी डाली है। तो ये देखिए डो हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसको रेस्ट पर रख देते हैं पाँच से दस मिनट के लिए। तो ये देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और आटा भी अच्छा सॉफ्ट हो चुका है। तो अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। तो नींबू के आकार की हम लोइयाँ बना लेंगे इसको। ये देखिए इतने साइज़ की मैंने लोइयाँ रखी हैं। तो अब हम इनकी पूरियाँ बना लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने एक पूरी बना के तैयार कर ली है। तो अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस पे हम पैन चढ़ा देते हैं। तो यहाँ पे मैंने गैस पे ऑलरेडी पैन चढ़ा दिया है और गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखेंगे। ऑयल डाला है मैंने ताकि डीप फ्राई हो जाए। तो ऑयल गर्म हो चुका है। ये देखिए पूरी डाल दी है मैंने और पूरियों को हम अच्छे से फ्राई करेंगे। दोनों तरफ से हम इनको सेकेंगे अच्छे से।
तो एक साइड से पूरी हो चुकी है, अब हमने पलट दिया है इसको। दूसरी साइड भी हम इसको अच्छे से सेक लेते हैं और इनको प्लेट में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए पूरियाँ बनकर तैयार हैं। इनको मैंने एक सर्विंग प्लेट में निकाल लिया है। बहुत ही इजी और क्विक रेसिपी है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं ये पूरी। आप एक बार ज़रूर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी और चाय के साथ तो ये पूरी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। बच्चों को भी बहुत पसंद आएंगी ये पूरी, तो आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें। और अगर आप ट्राई करते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो गर्मा गर्म पूरी तैयार है सर्व करने के लिए। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें और अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।